Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं share karne ja rahi hu spongy rasgullon की recipe. ये rasgulle सभी के ही बहुत फेवरेट होते हैं, लेकिन जब हम इसे घर पे बनाते हैं या तो ये फट जाते हैं या चिपक जाते हैं या spongy नहीं बनते हैं। तो ये वीडियो आपके बहुत काम की है, क्योंकि इस वीडियो के बाद कभी भी आप घर पे rasgulle बनाएंगे ना तो एकदम spongy बनेंगे, ना ही फटेंगे और ना ही चिपकेंगे। ये देखिए, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये बहुत ही टेस्टी spongy rasgulle. तो इसके लिए सबसे पहले हम दूध उबालेंगे। तो जिसमें भी आप दूध उबाल रहे हैं उसमें पहले थोड़ा सा पानी डाल लें, जिससे कि नीचे के साइड से चिपके ना। अब यहाँ पे हमें दूध चाहिए गाय का, तो ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे मदर डेयरी का लिया है, आप अमूल का भी ले सकते हैं। बस हमें यहाँ पे गाय का दूध चाहिए, क्योंकि गाय के दूध में फ़ैट कम होता है, जिसकी वजह से rasgulle एकदम spongy बनते हैं। वैसे आप टोन में भी बना सकते हैं या बफेलो मिल्क में भी बना सकते हैं, लेकिन उतने spongy नहीं बनते हैं। तो एक बार ट्राई कीजिए, आप ये गाय के दूध से बनाइए, बहुत ही ज़्यादा spongy rasgulle बनेंगे। अब इस दूध को हमें उबालना है, बीच-बीच में इस तरीके से इसको चलाते रहेंगे, जिससे इसके ऊपर मलाई ना जमे। और जैसे आप देखेंगे दूध में अच्छा सा एक उबाल आ गया है, फिर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। बहुत ज़्यादा हमें दूध को नहीं उबालना है, बस एक उबाल आने तक इसको उबालना है। अब गैस की फ्लेम को बंद करके दूध को थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। तो उसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, नॉर्मल पानी डालेंगे। इससे क्या है, जो दूध का टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। और इस तरीके से हिलाते हुए हम एक से डेढ़ मिनट तक इसको ठंडा करेंगे। तो बस इस तरीके से इसको चलाते रहेंगे, इससे क्या है, इसके ऊपर मलाई नहीं जमेगी। तो देखिए एक से डेढ़ मिनट हो चुका है और दूध हल्का सा ठंडा हो गया है। अब हम इसको फाड़ेंगे, तो उसके लिए आपको यूज़ करना है विनेगर, मतलब सिरके का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटा कप मैंने यहाँ पे ये पानी लिया है, इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सिरका। तो डायरेक्ट आपको दूध के अंदर सिरके को नहीं डालना है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बस पानी के अंदर मिक्स करके आपको सिरके को डालना है। अब ये पानी जो सिरके वाला है इसको हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसमें मिक्स करते जाएंगे। धीरे-धीरे आप देखेंगे ये दूध फटने लगा है। यहाँ पे दूध को फाड़ने के लिए आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, दूध बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आप जैसे गैस को बंद करें और तुरंत दूध को फाड़ दें। उससे क्या है, गर्म दूध को फाड़ने से जो छेना है ना काफ़ी टाइट बनेगा, छेना टाइट बनेगा तो rasgulle भी टाइट बनेंगे। तो इसलिए दूध को पहले थोड़ा सा ठंडा कर लें, उसके बाद इसको फाड़ें। और इसको फाड़ने के लिए आपको डायरेक्ट इसमें सिरका नहीं डालना है, पानी में मिक्स करके डालना है। बस थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अगर आपको लग रहा है कि दूध नहीं फट रहा है तो आप थोड़ा सा और पानी ले सकते हैं, उसमें थोड़ा सा और सिरका मिला सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये जो मैंने एक कप पानी लिया था, इसमें सिरका मिलाया था, इससे पूरा दूध अच्छे से फट गया है। ये देखिए।
अब चलते हैं, इसे छान लेते हैं। तो छानने के लिए आपको छन्नी लेनी है, उसके ऊपर एक कपड़े को रख देना है और अब हम इसे छानेंगे। और साथ ही में इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे। ठंडा मतलब नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं। जो इसका खट्टापन है ना वो हमें निकालना है, क्योंकि सिरका थोड़ा सा खट्टा होता है। अगर आप इसके ऊपर पानी नहीं डालेंगे तो जो रसगुल्ले हैं वो हल्के से खट्टे लगेंगे, इसलिए आपको पानी से अच्छे से इसको धो लेना है। और अब हम इसका पानी निचोड़ेंगे। तो इस तरीके से कपड़े को उठाएंगे और पहले हम हाथों से इसका सारा पानी निकाल लेंगे। दोनों हाथों से इस तरीके से दबाते हुए जितना पानी हम निकाल सकते हैं उतना पानी हम इसमें से निकाल लेंगे। ये देखिए, सारा पानी निकालने के बाद अब हम इसे ना पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखेंगे। बहुत ज़्यादा देर के लिए रखने की ज़रूरत नहीं है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इस तरीके से रख देंगे। इसके ऊपर कोई भी छोटी सी भारी चीज़ रख देंगे। फिर उसके बाद हम इसके रसगुल्ले बनाएंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए यहाँ पे ये छेना हमारा बिल्कुल परफेक्ट बना है, बहुत ज़्यादा सूखा नहीं है। अगर ये बहुत ज़्यादा सूखा होगा ना तो रसगुल्ले भी बहुत ज़्यादा टाइट बनेंगे। अब बस हमें मेन मेहनत करनी है इसे मसलने की। तो हमें इसे मसलना है हथेलियों से, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, अच्छे से मसलना है और कम से कम पाँच मिनट तक तो हमें इसे मसलना है। तो घड़ी देख लीजिए आप, घड़ी देख के आपको इसे पाँच मिनट तक अच्छे से मसलना है, जिससे ये एकदम चिकना हो जाए। वैसे रसगुल्ले बनाने में कोई भी मेहनत नहीं है, बस थोड़ी बहुत जो मेहनत है ना उसे इसे मसलने में है। और ये देखिए इस तरीके से हम इसको हथेली से अच्छे से मसलेंगे और जैसे आप देखेंगे धीरे धीरे ये हल्का सा ना चिकना होने लगा है। और ये देखिए बिल्कुल भी हाथों पे ये चिपक नहीं रहा है, क्योंकि ये गाय का दूध है। अगर आप टोन लेंगे या बफेलो मिल्क लेंगे तो वो हल्का सा क्या है उसमें फ़ैट होता है, इसमें फ़ैट बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए गाय के दूध में कभी भी रसगुल्ले आप बनाएंगे तो एकदम स्पॉन्जी बनेंगे। अब हम इसे और अच्छे से मसल लेते हैं। तो पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं इसे मसलते हुए और ये देखिए एकदम चिकना हो गया है ये। अब हम इसे प्लेट पे से इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे और जैसे ही आप इसको गोल गोल ऐसे इकट्ठा करेंगे ना, ये सारा अपने आप प्लेट के ऊपर से हटता चला जाएगा और हाथों पे भी जो लगा है वो भी सब इसमें ही चिपक जाएगा। तो इस तरीके से इसको हम गोल कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए अरारोट ले लीजिए आप, या फिर आप कॉर्नफ्लोर ले लीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक चम्मच है, ये बड़ी चम्मच है, मैंने आधी चम्मच लिया है, मतलब एक छोटी चम्मच हमें यहाँ पे अरारोट या कॉर्नफ्लोर लेना है और उसे इसमें मिक्स करना है। तो हमें मसलना बिल्कुल नहीं है, बस बाद में अरारोट लेना है और इस तरीके से इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर देना है, क्योंकि ये बाइंडिंग का काम करेगा और जो रसगुल्ले आप फर्स्ट टाइम भी बनाएंगे ना तो वो फटेंगे नहीं। अब हाथों को आप पहले अच्छे से साफ़ कर लीजिए। अब इसमें से हम छोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे।
तो जितने बड़े आपको रसगुल्ले बनाने हैं उतनी बड़ी आप बॉल्स बनाएं। तो ध्यान रखें बहुत ज़्यादा बड़ी बॉल्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पानी में जैसे ही आप इन्हें उबालेंगे चाशनी में ये डबल साइज़ के हो जाएंगे, इसलिए छोटी-छोटी बॉल्स बनाएं। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ की बॉल्स बनाई हैं। अब हम लेंगे और दोनों हथेलियों के बीच में इसको इस तरीके से गोल करेंगे। ध्यान रखें ज़्यादा टाइट हाथों से हमें इसको गोल नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा टाइट हाथों से ये बॉल्स बनाएंगे तो रसगुल्ले भी काफ़ी टाइट बनेंगे, इसलिए हल्के हाथों से हमें दोनों हथेलियों के बीच में इसको घुमाना है और इसको अच्छे से गोल करना है। और ये देखिए कहीं भी इसके अंदर आप ऊपर देख सकते हैं क्रैक का निशान नहीं है, छोटे-मोटे निशान हैं उससे ये नहीं फटेंगे। ज़्यादा बड़े साइज़ के निशान नहीं होने चाहिए क्रैक के, नहीं तो ये पानी में डालते ही फट जाएंगे। तो पहले सारी बॉल्स बना के हम रेडी कर लेते हैं। ये देखिए सारी बॉल्स हमने यहाँ पे बना के रेडी कर ली हैं। अब चलते हैं चाशनी बनाने के लिए। तो उसके लिए पतीले में हम डालेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पे ये एक बाउल चीनी ली है, ये डाल देंगे, क्योंकि ये वाले रसगुल्ले बहुत ज़्यादा मीठे नहीं होते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा इसमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हमने एक बाउल इसमें चीनी डाली है और छः बाउल हम इसमें डालेंगे पानी, मतलब जितनी चीनी है उसका छः गुना हमें इसमें पानी डालना है। और यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको हाई रखना है। तो पहले चीनी को हम हल्का सा इसमें घुलने देते हैं, बीच-बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे। जैसे आप देखेंगे चीनी हल्की सी इसमें घुल गई है, फिर हम इसे ढक देंगे और इसमें अच्छा सा एक उबाल लाते हैं। और जैसे ही आप देखेंगे इसमें अच्छा सा उबाल आने लगा है, गैस की फ्लेम को हाई ही रखना है। अब एक एक बॉल उठानी है, फिर से हल्के हाथों से इसको गोल करना है और इसे हम डाल देंगे इस चाशनी में। बस आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको मीडियम या लो बिल्कुल भी नहीं रखना है, हाई रखना है और पानी में इसी तरीके से उबाल आते रहना चाहिए, तभी ये जो रसगुल्ले हैं एकदम गोल बनेंगे, फ्लैट बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो पहले सारे रसगुल्ले हम इस चाशनी में डाल देते हैं और अब हम इसे पहले पाँच मिनट तक ढक के उबालेंगे। तो पाँच मिनट तक हमें इसका ढक्कन नहीं हटाना है, पाँच मिनट के बाद ही हटाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, घड़ी में आपको देख के चेक करना है और जैसे ही आप ढक्कन हटाएंगे देखेंगे साइज़ में डबल हो गए हैं। अब हम इसे धीरे से पलटेंगे, तो जो सर्विस स्पून है उसको हम पीछे की साइड से धीरे धीरे इसको हाथ, मतलब हल्के हाथों से ऐसे घुमाएंगे, ज़्यादा पलटेंगे नहीं, नहीं तो ये फट जाएंगे। फिर से हम इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। तो टोटल हमें इन्हें पंद्रह मिनट तक उबालना है, पंद्रह से सोलह मिनट तक। पाँच मिनट बाद फिर से हटाएंगे, फिर से हल्का सा इनको घुमाएंगे और फिर से हम इसे ढक देंगे। तो पाँच मिनट और उबलने देते हैं। अब दूसरी साइड हमें चाहिए ठंडा पानी, तो हम ढेर सारी यहाँ पे ले लेंगे आइस क्यूब और साथ ही में ठंडा पानी इसके अंदर डाल देंगे, क्योंकि रसगुल्लों को हमें डायरेक्ट गर्म पानी से निकाल के, मतलब चाशनी से निकाल के हमें ठंडे पानी में डालना है। तो ये पानी हमें पहले ही रेडी करके रख लेना है। तो फिर से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए टोटल हमें घड़ी देख के इसे पंद्रह से सोलह मिनट तक उबालना है। ये अच्छे से उबल चुके हैं, साइज़ में डबल से भी ज़्यादा हो गए हैं। अब हम इसे डायरेक्ट निकालेंगे चाशनी में से, चाशनी को उसमें रहने देंगे और इनको रसगुल्लों को डाल देंगे ठंडे पानी में।
ठंडे पानी में डालने से क्या होगा, ये पकना बंद हो जाएगा, मतलब ओवर कुक नहीं होगा। जितना हमें उबालना है रसगुल्लों को हम उबाल चुके हैं, इसलिए बाद में हम इन्हें ठंडे पानी में डाल देंगे जिससे कि ये फ्लैट ना हो। अब बस ठंडे पानी में डालने के बाद अब हम इसे रख देंगे फ्रिज में चार से पाँच घंटे के लिए, या आप इन्हें ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रखूँगी। तो इसको पहले उठा के फ्रिज में रख देते हैं और दूसरी साइड ये जो चाशनी है इसको हम एक में एक से डेढ़ मिनट तक और उबाल लेते हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पे। उसके बाद इसे रूम टेम्परेचर पे ठंडा करके इसे भी हम फ्रिज में रख देंगे ठंडा करने के लिए। दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से फ्रिज में ठंडा कर लेना है, क्योंकि ये जो रसगुल्ले हैं ना ये ठंडे ठंडे ही खाने में अच्छे लगते हैं। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं, इसको पहले ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे। मिलते हैं पाँच घंटे बाद। तो पाँच घंटे हो चुके हैं और ये देखिए यहाँ पे रसगुल्ले एकदम स्पॉन्जी हो गए हैं, बहुत ठंडे हो गए हैं और साथ ही में चाशनी भी अच्छे से ठंडी हो गई है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए जैसे ही आप दबाएंगे सारा पानी इसमें से निकल रहा है और जैसे ही आप इसे पानी में डालेंगे ये फिर से गोल हो जाएंगे। तो बस अब इसे सर्व कर लेते हैं। इसे इसमें पानी में से निकाल के इसके ऊपर हम अब डालेंगे ठंडी ठंडी चाशनी। तो इस तरीके से आप कभी भी रसगुल्ले बनाएंगे ना तो आपके रसगुल्ले ना ही फटेंगे ना ही फ्लैट होंगे और एकदम स्पॉन्जी बनेंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा और एक बार इस तरीके से रसगुल्ले ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब। हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।